नमस्कार, मैं प्रज्ञा धरधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। कास्ट सर्वे रिपोर्ट से RJD और जेडीयू के नेता उत्साहित है। इस मुद्दे को लेकर महागठबंधन के नेता बीजेपी को पहले दिन से घेरे रहे हैं। हालांकि अब इस मुद्दे पर खुद लालू परिवार ही घिरने लगा है। जाति गणना रिपोर्ट का इस्तेमाल RJD नेता अब तेजस्वी यादव के खिलाफ करने लगे हैं। RJD अति पिछड़ा प्रकोष्ठ अध्यक्ष और एमएलसी रामबली सिंह चंद्रवंशी ने कहा कि एक नंबर की कुर्सी ईबीसी समाज को मिलना चाहिए। रामबली सिंह आबादी को आधार बनाकर दावा किया, नंबर वन को कुर्सी उसे मिलना चाहिए जिसकी संख्या सबसे अधिक है। Supreme court ने सोमवार को केंद्र सरकार से कहा कि न्यायमूर्ति की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम की सिफारिशें अधर में नहीं रह सकती। कोर्ट ने कहा कि सरकार को उन्हें अनिश्चित काल तक रोकने की बजाय उन नियुक्तियों को अधिसूचित करना चाहिए या विशिष्ट आपत्तियों का हवाला देते हुए उन्हें वापस भेजना चाहिए। न्यायमूर्ति संजय किशन कौल की अगुवाई वाली पीठ ने अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी से कहा कि उच्च न्यायालयों में नियुक्ति के लिए नौ नाम है, उन्हें पिछले कुछ महीनों में नए सिरे से भेजा गया था। चुनाव आयोग ने सोमवार को मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम में विधानसभा चुनाव कराने के कार्यक्रम की घोषणा कर दी। चुनाव 7 नवंबर से शुरू होंगे और सभी राज्यों के वोटों की गिनती 3 दिसंबर को होगी। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक छत्तीसगढ़ में चुनाव दो चरणों में होंगे। पहला चरण 7 नवंबर को संपन्न होगा, दूसरे चरण में 17 नवंबर को मतदान होगा। वहीं मिजोरम में 7 नवंबर को मतदान होगा। मध्य प्रदेश में सत्रह नवंबर, राजस्थान में तेईस नवंबर और तेलंगाना में तीस नवंबर को मतदान होगा। अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद कारगिल में हुए पहले चुनाव में विपक्ष के इंडिया गठबंधन के घटक दलों नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने लद्दाख स्वायत्त पहाड़ी विकास परिषद चुनाव में 26 में से 22 सीटों पर शानदार जीत दर्ज की है। जम्मू कश्मीर की सबसे पुरानी पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस का इस क्षेत्र में सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरना यह दिखाता है कि मुस्लिम बहुत कारगिल जिला कश्मीर से अपने भौगोलिक विभाजन के बावजूद राजनीतिक रूप से अविभाज्य है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री dharmesh pradhan ने कहा कि कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं में साल में दो बार शामिल होना अनिवार्य नहीं होगा और एक ही अवसर मिलने के डर से होने वाले तनाव को घटाने के लिए यह विकल्प पेश किया जा रहा। समाचार एजेंसी पीटीआई को दिए गए विशेष साक्षात्कार में प्रधान ने कहा कि डमी स्कूलों के मुद्दे को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है और इस पर गंभीर चर्चा करने का समय आ गया है। manipur में तीन मई को जातीय दंगे भड़कने के बाद विभिन्न संगठनों, भीड़ और व्यक्तियों द्वारा कुल पाँच हजार छह सौ उनहत्तर विभिन्न प्रकार के अत्याधुनिक हथियार और लाखों विभिन्न प्रकार के गोला बारूद लूटे गए। अब तक एक हजार तीन सौ चौवालीस हथियार और हजारों राउंड गोला बारूद बरामद किए गए। एक शीर्ष अधिकारी ने सोमवार को यह जानकारी दी। manipur सरकार के मुख्य सुरक्षा सलाहकार कुलदीप सिंह ने कहा कि लूटे गए शेष हथियारों और गोला बारूद को बरामद करने के लिए विभिन्न राज्य और केंद्रीय सुरक्षा बलों द्वारा राज्य भर में बड़े पैमाने पर तलाशी अभियान शुरू किया गया है। जम्मू कश्मीर के शोपियां के अलसीपोरा में सेना के एनकाउंटर में मंगलवार सुबह दो आतंकी मारे गए हैं। इनकी पहचान मूड़ी फत मकबूल और जाजिम फारूक उर्फ अबरार के नाम से की गई है। दोनों लश्कर तैयबा आतंकी संगठन से जुड़े थे। कश्मीर के assistant director general of police ने बताया कि आतंकी अबरार कश्मीरी पंडित संजय शर्मा की हत्या में शामिल था। इलाके में बड़ी संख्या में सैन्य बल तैनात है और भी आतंकियों को ढूंढने के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है।
PGI चंडीगढ़ के नेहरू ब्लॉक में सोमवार आधी रात करीब 12 बजे अचानक आग लग गई। आग की शुरुआत ग्राउंड फ्लोर के यूपीएस से हुई, जिसके बाद पूरे ब्लॉक में धुआं फैल गया। इससे पांच मंजिलों में भर्ती मरीजों को सांस लेने में दिक्कत होने लगी। इससे वहां अफरा तफरी मच गई। मरीजों और उनके परिजनों ने वार्डों के शीशे तोड़ने शुरू कर दिए ताकि धुआं बाहर निकल सके। हालत यह थी कि परिजन अपने मरीजों को बचाने के लिए रोते चिल्लाते ऊपर नीचे भाग रहे थे। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि इन दिनों क्रिकेट की दुनिया में वर्ल्ड कप का खुमार छाया हुआ है। वर्ल्ड कप 2023 की शुरुआत 5 अक्टूबर को बीसीसीआई की मेजबानी में हो चुकी है और टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला 19 नवंबर को खेला जाएगा। लेकिन इसी बीच खबर आ रही है कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी कि आईसीसी ने अचानक से ही वर्ल्ड कप में एक और टीम को ऐड कर दिया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 9 अगस्त 2022 को बीजेपी से नाता तोड़कर RJD और कांग्रेस के साथ मिलकर महागठबंधन की सरकार बना ली थी। इसके बाद उन्होंने विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने की मुहिम तेज की और फिर इंडिया गठबंधन बनकर तैयार हुआ, लेकिन नीतीश कुमार को इसमें कोई पद नहीं मिला। ऐसे में पिछले कई दिनों से यह चर्चा हो रही है कि फिर नीतीश कुमार पलटी मार सकते हैं, एनडीए के साथ जा सकते हैं। इन सबके सोमवार को जेडीयू नेता और मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बड़ा बयान दिया है। एक वक्त था जब बल्लेबाजों को डिफेंस करना सिखाया जाता था। नेट्स पर कोच अच्छा खासा समय यही सिखाते थे। किसी बल्लेबाज के बारे में बड़े ताव से ये बात कही जाती थी कि उसका डिफेंस बहुत सॉलिड है। भारतीय टीम के मौजूदा कोच राहुल द्रविड़ के बारे में भी ये बातें कही जाती थी। ये सच है कि डिफेंस का असली काम टेस्ट क्रिकेट में था, जहां मुश्किल परिस्थितियों में बल्लेबाजों को क्रीज पर सिर्फ वक्त काटना होता था। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वनडे क्रिकेट में डिफेंस को बिल्कुल नकार दिया जाए। 15 अक्टूबर से शारदीय नवरात्रि शुरू हो रही है। इस बार मां भगवती के दर्शनों को आने वाले श्रद्धालुओं के लिए ये शारदीय नवरात्रि काफी खास होने वाली है। ऐसा इसलिए है क्योंकि श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड इन नवरात्रों के दौरान श्रद्धालुओं के लिए बहुत सी सुविधाएं समर्पित कर रहा है। इन सुविधाओं का लाभ लेते हुए श्रद्धालु इन नवरात्रों के दौरान मां भगवती के समक्ष नमन कर आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। भारत को सालाना आधार पर सूचनाओं के ऑटोमेटिक एक्सचेंज सिस्टम के तहत स्विट्जरलैंड से अपने नागरिकों और संगठनों के स्विस बैंक खातों का नया ब्यौरा मिला है। स्विट्जरलैंड ने 104 देशों के साथ करीब 36 लाख फाइनेंशियल अकाउंट की डिटेल्स शेयर की है। अधिकारियों ने बताया कि स्विट्जरलैंड और भारत के बीच सूचनाओं का यह पांचवां सालाना एक्सचेंज है। भारतीय अधिकारियों के साथ शेयर की गई नई डिटेल सैकड़ों वित्तीय खातों से संबंधित है, जिसमें कुछ लोगों, कॉरपोरेटर और ट्रस्ट से जुड़े कुछ खातों की जानकारी है। बीएड अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां आज Supreme court ने दायर रीट को वापस ले लिया है। जिस मामले में सुनवाई होने वाली थी, लेकिन उससे पहले ही Supreme court ने इसे वापस ले लिया, जिसके बाद से अभ्यर्थियों में थोड़ी मायूसी छा गई है। हालांकि अब नए तरीके से रीट को दायर किया गया है। इस मामले में अगली सुनवाई अब तेरह अक्टूबर को होगी। इस मामले में को अब दूसरी बेंच में ट्रांसफर कर दिया गया है, जिसके बाद अभ्यर्थियों की मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ते हुए नजर आ रही हैं। हमास आतंकवादियों के भीषण हमले के पश्चात इजरायल ने भी जवाबी कार्रवाई की है। इस बीच भारत में इजरायल के राजदूत नाओर गिलोन ने कहा कि इजरायल कभी भी किसी से अपने लिए लड़ने के लिए नहीं बोलता। गिलोन ने कहा कि हम अपनी लड़ाई खुद लड़ते हैं। दरअसल कुछ भारतीयों द्वारा इजरायल को लड़ाई में समर्थन दिए जाने की बात पर नाओर ने कहा कि बहुत से भारतीय स्वेच्छा से इजरायल के समर्थन में काम करना चाहते हैं। इजरायल कभी भी किसी से अपने लड़ने के लिए नहीं बोलता है। हम अपनी लड़ाई लड़ने के लिए स्वयं सक्षम हैं।
अक्षय कुमार को बीते वर्ष पान मसाला का विज्ञापन करने पर जमकर ट्रोल किया गया था। वहीं बीते दिन वापस से अक्षय कुमार को पान मसाला विज्ञापन सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। लोग यह मानने लगे कि जबरदस्त विवाद होने के बावजूद अक्षय वापस से विज्ञापन से जुड़ गए। हालांकि अब इस पर अक्षय ने चुप्पी तोड़ते हुए एक चैनल में पोस्ट पर जवाब देते हुए लिखा है, अगर दूसरी चीजों के अलावा फर्जी खबरों में रुचि रखते हैं तो यहाँ आपके लिए कुछ तथ्य है। ये विज्ञापन तेरह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को शूट किए गए थे, तभी मैंने इन विज्ञापनों को बंद करने की घोषणा की थी। कांग्रेस कार्य समिति द्वारा फलस्तीनी लोगों के भूमि स्वशासन और सम्मान के साथ जीने के अधिकारों का समर्थन करने की बात कहे जाने के मद्देनजर भारतीय जनता पार्टी ने मुख्य विपक्षी दल पर आतंकवादी संगठनों का समर्थन करने का सोमवार को आरोप लगाया। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने सोशल मीडिया मंच एक्स के जरिए सवाल किया कि कांग्रेस हिंसा के साथ जब खुले तौर पर खड़ी है तो वह देश और इसके नागरिकों की रक्षा कैसे करेगी। उन्होंने उन्होंने कहा कि कांग्रेस आतंकवादी संगठनों और आतंकवाद का समर्थन कर रही है, जबकि निर्दोष आम नागरिक गोलाबारी में अपनी जान गंवा रहे हैं। भारत और ब्रिटेन जल्द ही प्रधानमंत्री ऋषि सुनक को नई दिल्ली की संभावित यात्रा पर विचार कर रहे हैं, लेकिन यह इस बात पर निर्भर करेगा कि दोनों पक्ष मुक्त व्यापार समझौते को मजबूत करने के लिए शेष मतभेदों को हल कर पाते हैं या नहीं। उन्होंने कहा कि दोनों पक्ष अट्ठाईस अक्टूबर के आसपास यात्रा की संभावना देख रहे हैं, लेकिन अभी तक कुछ भी अंतिम रूप नहीं दिया गया है। पाकिस्तान के पूर्व कप्तान और दिग्गज ऑलराउंडर शाहिद अफरीदी को उनके बड़बोले बयान के बारे में जाना जाता है। वह अक्सर ऐसे बयान देते हुए पाए जाते हैं जो सोशल मीडिया की सभी सुर्खियां बटोर लेती हैं। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। पाकिस्तान के इस पूर्व खिलाड़ी का कहना है कि भारतीय टीम ने अब मीट खाना शुरू कर दिया है, इसलिए उनके पास अब अच्छे गेंदबाज आ गए हैं। कच्चे तेल की कीमतों में उछाल के बावजूद अगले साल होने वाले आम चुनाव के कारण पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ने की संभावना नहीं है। मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस की एक रिपोर्ट में यह बात कही गई। सार्वजनिक क्षेत्र के तीन ईंधन खुदरा विक्रेताओं Indian Oil Corporation, Bharat Petroleum Corporation Limited और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों को लगातार अट्ठारह महीनों में स्थिर रखा है। ये कंपनियां करीब नब्बे प्रतिशत बाजार को नियंत्रित करती हैं। पाकिस्तान की जानी मानी खेल एंकर जैनब अब्बास इन दिनों बड़े मुसीबत में फंस गई हैं। मुसीबत ऐसी आई कि उन्हें भारत छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा। भारत में चल रहे क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए आईसीसी की कमेंटमेंटर्स लिस्ट में शामिल इस महिला पत्रकार के पिछले सोशल मीडिया कुछ ऐसी चीजें पोस्ट की गई है जो आपत्तिजनक है। अब्बास पर हिंदू देवी देवताओं पर अभद्र टिप्पणी करने के आरोप है, जिसके बाद एहतियातन जैनब को आनन फानन में भारत भी छोड़ना पड़ा। पुरी के जगन्नाथ मंदिर में दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं के लिए ड्रेस कोड लागू होगा। आधिकारिक बयान के मुताबिक यह व्यवस्था अगले साल एक जनवरी से लागू होगी। इसके तहत श्रद्धालुओं को गरिमापूर्ण कपड़े पहनने होंगे। श्री जगन्नाथ मंदिर प्रशासन के अधिकारियों ने बताया कि इसकी मांग काफी वक्त से हो रही थी। अब एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से यह व्यवस्था पूरी कड़ाई के साथ लागू होगी। बिहार में हो रही राजनीति के बीच RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने एक बार फिर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने लिखा है कि जातिगत जनगणना के विरुद्ध जो भी लोग हैं वो इंसानियत, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक बराबरी तथा समानुपातिक प्रतिनिधित्व के खिलाफ हैं। ऐसे लोगों में रत्ती भर भी न्यायिक चरित्र नहीं होता। किसी भी प्रकार की असमानता एवं गैर बराबरी के ऐसे समर्थक अन्यायी प्रवृत्ति के होते हैं जो जन्म से लेकर मृत्यु तक केवल और केवल जन्मजात जातीय श्रेष्ठता के आधार पर एवं दम्भ पर दूसरों का हक खाकर अपनी कथित श्रेष्ठता को बरकरार रखना चाहते हैं। कैंसर का इलाज सिर दर्द की दवा खाने से नहीं होगा।
कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों की घोषणा के बाद सोमवार को जब इस पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे, तब उनको जवानी फिसल गई, जिस पर भारतीय जनता पार्टी ने कटाक्ष करते हुए कहा कि उन्होंने चुनाव से पहले ही राजस्थान और छत्तीसगढ़ में हार स्वीकार कर ली है। राहुल गांधी ने पार्टी की कार्य समिति बैठक के बाद संवाददाताओं से बातचीत के दौरान मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना और मिजोरम के विधानसभा चुनावों का कार्यक्रम घोषित करने पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा था कि मध्य प्रदेश में सरकार जा रही है, राजस्थान में जा रही है, छत्तीसगढ़ में भी जा रही है। वैश्विक तापमान अगर पूर्व औद्योगिक स्तर से दो डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है तो उत्तर भारत और पूर्वी पाकिस्तान में रहने वाले लगभग दो दशमलव दो अरब लोगों को लंबे समय तक तनाव की सहनशीलता से अधिक गर्मी का अनुभव हो सकता है। Proceedings of the National Academy of Sciences journal में प्रकाशित शोध से संकेत मिलता है कि ऐसे परिदृश्य में उत्तर भारत, पूर्वी पाकिस्तान, पूर्वी चीन और उप सहारा अफ्रीका को मुख्य रूप से उच्च आर्द्रता वाली गर्म हवाओं का सामना करना पड़ेगा। भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अधीन इंटेलिजेंस ब्यूरो ने जूनियर इंटेलिजेंस ऑफिसर ग्रेड दो टेक्निकल के कुल सात सौ संतानवे पदों पर भर्ती की प्रक्रिया के पहले चरण टीयर एक के नतीजों की घोषणा के बाद अब छह सौ सत्तर पदों की नई भर्ती निकाली है। इच्छुक उम्मीदवार एमएचए की आधिकारिक website M H A dot G O V dot in पर ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। आवेदन प्रक्रिया शनिवार चौदह अक्टूबर से शुरू होगी और उम्मीदवार तेरह नवंबर दो हज़ार तेईस तक अपना एप्लीकेशन सबमिट कर सकेंगे। निजी क्षेत्र के एचडीएफसी बैंक की ओर से कुछ चुनिंदा अवधि के एमसीएलआर की दर को 10 आधार अंक बढ़ा दिया गया है। बैंक की वेबसाइट के मुताबिक नई दरें 7 अक्टूबर 2023 से प्रभावी हो गई है। एचडीएफसी बैंक की ओर से ओवरनाइट एमसीएलआर की दर को घटाकर आठ दशमलव छह शून्य प्रतिशत कर दिया गया है। एक महीने का एमसीएलआर आठ दशमलव छह पाँच प्रतिशत कर दिया गया है। तीन महीने का एमसीएलआर आठ दशमलव आठ पाँच प्रतिशत और छह महीने का एमसीएलआर नौ दशमलव एक शून्य प्रतिशत कर दिया गया है। एशियन गेम्स में क्रिकेट से लेकर अन्य खेलों में भारतीय एथलीटों ने अपने बेहतरीन खेल का प्रदर्शन किया है। खेलेगा इंडिया तभी तो खेलेगा इंडिया। एशियन गेम्स में भारतीय एथलीटों के मेडल जीतने का जश्न दिल्ली की कुतुब मीनार भी मना रहा है। कुतुब मीनार की जगमगाती रोशनी के बीच अब की बार सौ पार का संदेश काफी आकर्षित लग रहा है। जगमगाती रोशनी के बीच खेलेगा इंडिया तभी तो खेलेगा इंडिया भी मन का मोह रहा है। करीब तीस सेकंड के वीडियो को सोशल मीडिया पर शेयर कर लोग इसे बुर्ज खलीफा से जोड़ रहे हैं। भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इटली दौरे पर हैं, जहां उन्होंने इटालियन समकक्ष के साथ बैठक की और बैठक के दौरान उन्होंने नगर निगम के समझौते पर हस्ताक्षर किए। बता दें कि इटली और फ्रांस की के दौरे पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बैठक में प्रशिक्षण, सूचना साझाकरण और समुद्री सुरक्षा सहित रक्षा निगम से संबंधित कई मुद्दों पर भी चर्चा की है। भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल इस समय डेंगू के बुखार से पीड़ित हैं। उनको चेन्नई में एक अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इस यही वजह है कि अफगानिस्तान के खिलाफ 11 अक्टूबर को दिल्ली में होने वाले मैच के लिए वह उपलब्ध नहीं होंगे। भारतीय ओपनर को सोमवार की सुबह कावेरी अस्पताल में भर्ती कराया गया और वर्तमान में वह चिकित्सा विशेषज्ञों की निगरानी में है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के डॉक्टर रिजवान खान, जो टीम के साथ यात्रा कर रहे हैं, युवा सलामी बल्लेबाज की भी देखभाल कर रहे हैं। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है भान प्रकाश मौर्य, मोहम्मद फहीम, मोहम्मद सकीर हुसैन, अनवर करीम खान, अभिषेक कुमार रॉय, बाबूलाल मरांडी, रविशंकर, नौशद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में मौसम की क्या स्थिति है? अपना जवाब हमें हमारे कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।